Hello everyone, this is Arun और स्वागत करता हूं आपका इस video सीरीज़ में जिसमें हम क्लास 11th का चैप्टर 3 ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस डिस्कस कर रहे हैं। तो ये video पूरा देखने के बाद आपको डिग्री और रेडियन के क्वेश्चंस की बहुत अच्छे से प्रैक्टिस होने वाली है, क्योंकि इस video में हम 3.1 के जो बचे हुए हमारे क्वेश्चंस हैं बर्ड प्रॉब्लम्स, उनको सॉल्व करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। question नंबर 3 में आपको दिया है a wheel makes 360 revolutions in 1 minute. एक मिनट में एक व्हील 360 रेवोल्यूशन चक्कर लगाता है ना। तो पूछ रहा है कितने रेडियन, कितने रेडियन एक सेकंड में बनाएगा। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। आप क्या करोगे, पहले हम एक, मैं आपको ड्रॉ करके समझा देता हूँ। देखिए ये आपका एक व्हील है कोई, ठीक है, सर्कुलर व्हील है, एक मिनट में 360 रेवोल्यूशन बनाता है ना। तो in one minute, in one minute what we can write, in one minute कितने रेवोल्यूशन, 360 रेवोल्यूशन, 360 रेवोल्यूशन। अच्छा ये एक बात बताइए, एक रेवोल्यूशन मतलब ये एक पूरा चक्कर लगाता है, है ना, मीन्स वन रेवोल्यूशन, एक रेवोल्यूशन में कितना degree, 360 degree, means 2 pi radian cover करेगा। तो लिख देना we know that, we know that in one revolution a wheel completes one complete, in in one complete revolution a wheel moves 2 pi radian of angle. Now it is given that एक मिनट में तो 360 रेवोल्यूशन लगाता है और हमको क्या निकालना है कि एक सेकंड में कितने रेडियन मूव करेगा। ओके, तो एक मिनट में हमको पता है 60 सेकंड होते हैं, तो we can write 1 minute को हम लिख सकते हैं 60 seconds, in 60 second, okay, in 60 seconds 360 revolution. Okay, तो in one second, in one second 360 upon 60 revolution, ठीक है। तो ये कितना आएगा, ये आपका आएगा सिक्स, सिक्स रेवोल्यूशन। तो एक सेकंड में कितने रेवोल्यूशन लगा रहा है, 6 रेवोल्यूशन। लेकिन हमको क्या निकालना है, एक सेकंड में कितने रेडियन एंगल बना रहा है, ठीक है। तो हमको पता है एक रेवोल्यूशन में कितना एंगल बनता है, 2 पाई। तो 6 रेवोल्यूशन में कितना बनेगा, 6 इंटू टू पाई रेडियन। तो 6 इंटू टू पाई रेडियन कितना होगा आपका, 12 pi radian, 12 pi radian. This is your final answer. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में आपको निकालना है find the degree measure of the angle subtended at the centre of a circle of radius 100 centimetre by an arc length of 22 centimetre. Question में क्या बोल रहा है, आपको एक डिग्री मेजर निकालना है उस एंगल का जो कि आपका सबटेंड हो रहा है, है ना। किससे सबटेंड हो रहा है, सेंट्रल पर हो रहा है, जिसकी रेडियस कितनी है, 100 सेंटीमीटर।
और आर्क लेंथ कितनी दे रखी है आपको, बेसिकली आर्क लेंथ आपकी ये होती है, और ये आपको दे रखा है L, L is equal to twenty two centimetre, ठीक है। रेडियस आपको दे रखी है हंड्रेड सेंटीमीटर, सपोज ये सेंटर ओ है, आपको निकालना है इस एंगल का क्या, डिग्री मेजर। तो हम जानते हैं, हम क्या जानते हैं, theta, theta is equal to L upon R, ठीक है। ये थीटा हमेशा रेडियन में आता है, ये बात का खास ध्यान रखें। तो theta is equal to L upon R होता है दोस्तों। अब क्या करेंगे, तो थीटा ही तो निकालना है, तो theta is equal to L की वैल्यू रख देंगे, कितनी है, एल की वैल्यू है ट्वेंटी टू अपॉन आर की वैल्यू है हंड्रेड, ट्वेंटी टू अपॉन हंड्रेड काटेंगे तो eleven upon fifty, eleven upon fifty कितना आया, theta, theta is equal to eleven upon fifty radian, radian. लेकिन हमको किसमें निकालना है, डिग्री में। तो बहुत ही सिंपल है, इन टू पाई रेडियन या पाई रेडियन, पाई रेडियन में कितने डिग्री होते हैं, वन एट्टी डिग्री। तो वन रेडियन में कितना डिग्री होगा, one eighty upon pi degree. और निकालना कितने डिग्री का है, इलेवन अपॉन फिफ्टी का। तो eleven upon fifty radian is equal to one eighty upon pi into eleven upon fifty. तो अगर आप इनको काटोगे तो ये जीरो से जीरो कैंसिल, और पाई की जगह आप लगोगे twenty two upon seven, twenty two और सेवन इधर चला जाएगा, और इलेवन टू ज़ा twenty two, this is nine, okay. तो नाइन सेवन ज़ा sixty three upon five, sixty three upon five degree, okay. तो नॉर्मली डिग्री का आंसर कितना आ गया, सिक्सटी थ्री अपॉन फाइव, लेकिन डिग्री में कभी हम फ्रैक्शन में नहीं जोड़ते, इसको फर्दर करेंगे तो सिक्सटी थ्री अपॉन फाइव को मिक्स्ड फ्रैक्शन में देखेंगे, है ना। तो फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, है, है ना, कितना बचा थ्री, तो three upon five, twelve three upon five degree आ गया। ट्वेल्व थ्री अपॉन फाइव डिग्री मतलब twelve degree plus three upon five degree, है ना। तो कितना हो जाएगा ये ट्वेल्व डिग्री प्लस, अब थ्री अपॉन फाइव डिग्री को सेकंड में चेंज करेंगे, है ना, तो थ्री अपॉन फाइव कितने से मल्टीप्लाई करेंगे, एक डिग्री में होते हैं सिक्सटी सेकेंड, तो थ्री अपॉन फाइव डिग्री में कितने सेकेंड्स होंगे, three upon five into sixty second. इसको चेंज कर लेंगे, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, तो ये आंसर आएगा twelve degree plus three thirty six minute. तो आंसर कितना आ गया, ट्वेल्व डिग्री थर्टी सिक्स मिनट। तो ये आपका हो जाएगा आंसर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, question number five, in a circle of diameter forty centimetre, कोई सर्कल है जिसका डायमीटर कितना दे रखा है, फोर्टी सेंटीमीटर, तो रेडियस कितनी हो जाएगी, twenty centimetre. The length of a chord is twenty centimetre. कोई कॉर्ड है, है ना, कॉर्ड क्या होती है आपकी, जो भी सर्कल के दो एंड पॉइंट को जो लाइन टच करती है वो आपकी कॉर्ड होती है, और जो लाइन आपकी सेंटर से जाती है वो आपकी डायमीटर होती है, ठीक है। तो कॉर्ड की लेंथ रखी ट्वेंटी सेंटीमीटर, सपोज ये लेंथ आपकी ट्वेंटी सेंटीमीटर है।
Find the length of the minor arc. तो माइनर आर्क क्या होती थी, ये सपोज आपकी कोड बन रही है, तो ये जो आपकी आर्क है ये आपकी माइनर आर्क है, क्या है ये माइनर आर्क, और ये वाली जो आर्क है ये वाली, ये आपकी होती थी मेजर आर्क। तो यहाँ पे हमको क्या निकालना है, माइनर आर्क, माइनर आर्क की लेंथ। तो बेसिकली आपको ये लेंथ निकालना है, ये लेंथ, इस आर्क की लेंथ कितनी होगी, ठीक है। तो देखते हैं कैसे निकालेंगे। अब देखिए गिवन क्या क्या है, रेडियस, अगर मैं इसको इससे कनेक्ट करूँ तो ये एक ट्रायंगल बन जाएगा, और रेडियस कितनी है, आर, आर है ट्वेंटी सेंटीमीटर, ये भी कितना होगा ट्वेंटी सेंटीमीटर। अब देखो ये एंगल सपोज थीटा बन रहा है। अब देखो मुझे क्या निकालना है, ये लेंथ ऑफ आर्क निकालना है। तो हमको एक फॉर्मूला पता है कि थीटा होता है वो एल अपॉन आर होता है, ठीक है। ये आपका हमेशा रेडियन में लेंगे, ठीक है। Theta equal to L upon R. अब देखिए एल तो हमको निकालना है, आर हमको पता है, बट थीटा भी पता होना चाहिए तभी तो निकाल पाएंगे। तो थीटा भी पता होना चाहिए, तो थीटा सबसे पहले यहाँ से निकालेंगे। तो देखो यहाँ पे ये ट्रायंगल दिख रहा है ना अपन को, सपोज इसको ओ नाम दे दूँ, इसको ए और इसको बी नाम दे बी नाम दे देता हूँ। तो ट्रायंगल ओ ए बी में आपकी तीनों साइड ट्वेंटी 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 है, मीन्स ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है। कैसा ट्रायंगल है, इक्विलेटरल। और इक्विलेटरल ट्रायंगल में तीनों साइड्स आपकी इक्वल होती हैं और तीनों एंगल भी इक्वल होते हैं। तो आपके जो इंटरनल इंटरनल एंगल होते हैं वो आपका सिक्सटी डिग्री बनाएंगे तीनों, ये भी सिक्सटी, ये भी सिक्सटी और ये भी सिक्सटी। तो थीटा यहाँ पे कितना है, सिक्सटी डिग्री। और सिक्सटी डिग्री का रेडियन में कितना होता है, pi by six, sorry pi by three, pi by three radian है ना। तो यहाँ पे थीटा का वैल्यू कितना आ गया, पाई बाई थ्री। तो यहाँ पे रख सकता हूँ मैं, तो pi by three radian is equal to L, L ही तो निकालना है, अपॉन आर, आर ट्वेंटी है। तो यहाँ से एल कितना आएगा, यहाँ से एल आएगा pi into twenty upon three. तो एल कितना हो गया, twenty pi upon three centimetre. This is your answer, this is your answer. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। If in a two circles, दो सर्कल दे रखे हैं, आपकी सेम लेंथ की आर्क आपकी एक एंगल सिक्सटी डिग्री बनाती है और एक सेवेंटी फाइव डिग्री बनाती है, और हमको निकालना है उनकी रेडियस का रेशियो, ठीक है। तो यहाँ से एक बात तो क्लियर है, आपकी जो लेंथ ऑफ आर्क है वो तो यहाँ पे सेम दी है और एंगल आपको डिफरेंट दिया है, इसका मतलब आपकी रेडियस भी डिफरेंट होगी, एक सर्कल आपका छोटा होगा और एक सर्कल बड़ा होगा। देख लेते हैं इसको क्या सिस्टम है। सपोज ये आपका पहला सर्कल है, है ना, ये आपका सिक्सटी डिग्री बन रहा है, और अगर ये आपकी लेंथ ऑफ आर्क एल है, ठीक है, तो दूसरे सर्कल की भी एल ही होगी, तो ये आपका सेवेंटी फाइव डिग्री बन रहा है सपोज, ये सेंटर पर है, ठीक है, तो ये भी आपकी एल गिवन है। तो सर्कल में डिफरेंस तो आएगा। सपोज इसकी रेडियस आर वन मान लेता हूँ, इसकी are to मान लेता हूँ, तो R one upon R two मुझे रेशियो निकालना है। तो कैसे निकालूंगा, सबसे पहले शुरुआत करूँगा मैं सॉल्यूशन।
तो हमने थीटा वन आर वन तो फर्स्ट सर्कल के पैरामीटर मान लिए और theta two R two second circle के पैरामीटर मान लिए, ठीक है। अब हम जानते हैं कि theta is equal to L upon R होता है, है ना। तो यहाँ से अगर मैं एल निकालूँ तो एल कितना होगा, थीटा इंटू आर, है ना। अब फर्स्ट सर्कल की बात करूँ यहाँ पे तो एल, एल तो दोनों का सेम है, इसका भी एल है इसका भी एल है, तो एल इसका हो जाएगा theta one into R one और इसका एल कितना हो जाएगा theta two into R two, है ना। तो यहाँ से, यहाँ से आपका R one into theta one is equal to R two into theta two, ये रिलेशन आ गया। ओके, तो आप R one upon R two निकालना है, हमको भी तो निकालना है रेशियो ऑफ their radii. तो R one upon R two कितना हो जाएगा, theta two upon theta one, तो यही आपका आ गया रेडियस ऑफ रेडियाई। लेकिन थीटा टू और थीटा वन अब इसमें पुट करेंगे तो थीटा टू कितना दिया है, थीटा वन तो आपको दिया है कितना सिक्सटी डिग्री, और थीटा टू आपको दिया है कितना, आ, कितना दिया है सेवेंटी फाइव डिग्री। लेकिन इस फॉर्मूले में हमेशा थीटा किस में लेते हैं हम, रेडियन में लेते हैं। तो इनको पहले रेडियन में चेंज करेंगे, तो रेडियन में चेंज करेंगे करने के लिए पाई अपॉन वन एट्टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना आएगा पाई बाय थ्री रेडियन, और सेवेंटी फाइव डिग्री कितना आएगा seventy five into pi upon one eighty. तो ये फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, तो ये आ गया थ्री फाइव ज़ा fifteen and three five pi by twelve, five pi upon twelve इसकी डिग्री। तो यहाँ पे बस रख देंगे तो R one upon R two कितना हो जाएगा, R one upon R two equal to theta two five pi by twelve upon whole upon theta one कितना होगा पाई बाय थ्री। ओके, तो पाई से पाई कैंसिल एंड ये थ्री ऊपर जाएगा तो फिफ्टीन अपॉन ट्वेल्व आंसर आएगा, fifteen upon twelve, fifteen upon twelve answer आएगा फाइव अपॉन फोर। तो R one is to R two, R one और are to का जो रेशियो है वो आ गया five upon four, five is to four. तो दिस इज योर आंसर। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। हमको क्या मानना था, हमने पहले सर्कल के थीटा वन और आर वन पैरामीटर माने और दूसरे सर्कल के थीटा टू और are to parameter माने। फिर इस फॉर्मूले के according, according to this formula हमने ये रिजल्ट लेके आ रहा है कि जो लेंथ ऑफ आर्क होती है वो आपकी होती है एंगल मल्टीप्लाइड बाय रेडियस, है ना। तो फर्स्ट सर्कल के लिए हमारी ये कंडीशन थी L equal to theta one into R one, और सेकंड के लिए ये कंडीशन थी। सिंस गिवन था क्वेश्चन में कि दोनों की लेंथ ऑफ आर्क सेम है, इसलिए ये भी एल और ये भी एल, दोनों को इक्वेट कर दिया और R one upon R two का रेशियो निकाल दिया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ में आपको क्या निकालना है, find the angle in radian through which a pendulum swings if its length is 75 centimeter and the tip describes the arc of length 10 centimeter, 15 centimeter and 21 centimeter. तो कहने का मतलब क्या है, हमको निकालना है एंगल रेडियन में, किसका, एक पेंडुलम है। पेंडुलम क्या होता है भैया, ये आपका पेंडुलम होता है, ये यहाँ से ऐसे ऐसे हिलता है ना, आपकी स्कूल की जो घंटी होती है उसमें नीचे एक पेंडुलम लगा होगा ना, वो हर एक सेकंड में मूव करता है, लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट। तो यहाँ पे वही सीन है। अब हम ये एक पेंडुलम दिया है हमको, इसकी लेंथ 75 है, तो ये, ये पेंडुलम कभी लेफ्ट जाता है और कभी राइट जाता है, है ना, ऐसे ऐसे मूव करता है ना, इस पाथ के थ्रू ये सर्कुलर पाथ होता है, है ना। तो इसकी लेंथ दे रखी है आपको 75 सेंटीमीटर इस पेंडुलम की लेंथ, और इसकी जो नोक है tip describes an arc of length, और ये आर्क इतना डिस्क्राइब करती है, पहले 10 फिर 15 फिर 21। बेसिकली आपके तीन क्वेश्चन हैं, तो फर्स्ट वाला क्वेश्चन हम अभी देखते हैं। तो ये, ये जो लेंथ ऑफ, ये इसकी टिप है ना, ये जो, ये जो लेंथ है ये आपको दे रखी है 10 सेंटीमीटर कि 10 सेंटीमीटर ये मूव करती है। और निकालना क्या है, एंगल, ये कि यहाँ पे कितना एंगल बना रहा है, ये पूरा एंगल निकालना है आपको, थीटा, ये पूरा एंगल, ओके थीटा निकालना है। तो बेसिकली ये सर्कल ही तो बन गया। अगर मैं इसको पूरा पूरा हिला दूँ इसको तो ये एक सर्कुलर पाथ फॉलो करेगा, ये, ये आपका एक सर्कल बनेगा, है ना। तो अब हमारा वही same formula, theta is equal to क्या होता है, length of arc upon radius, okay. तो theta is equal to length of arc कितना है, 75 सेंटीमीटर अपॉन रेडियस कितनी है यहाँ पे, सॉरी, अ, यहाँ पे लेंथ ऑफ आर्क 10 सेंटीमीटर है और रेडियस कितनी है, रेडियस ये रही 75 सेंटीमीटर। तो सेम यूनिट है, तो ये आएगा टू अपॉन फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फाइव ज़ा fifteen, two upon fifteen, two upon fifteen क्या रेडियन में आता है हमेशा, ओके। सेकंड क्वेश्चन में 15 सेंटीमीटर है, बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, यहाँ पे 10 की जगह 15 आ जाएगा तो 15 अपॉन 75 इसका आंसर हो जाएगा, तो 1 अपॉन फाइव रेडियन। थर्ड क्वेश्चन की बात करें तो 21 सेंटीमीटर दिया है, तो 21 अपॉन 75, और तो ये कितना आएगा, seven and two five, seven upon twenty five radian. तो यहाँ हमारी Exercise 3.1 कंप्लीट होती है। अगर आपको कोई डाउट होता है किसी भी क्वेश्चन में तो कमेंट में पूछिए, डेफिनेटली आंसर मिलेगा। और अगर आपको कुछ एक्स्ट्रा डाउट पूछना है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके एक लिंक दी होगी आपको, व्हाट्सएप लिंक, उस लिंक पर क्लिक करके आप एक ग्रुप से ज्वाइन हो सकते हो हमारे, वहाँ पे भी आप डाउट पूछ सकते हो, ठीक है। और आपको video पसंद आया हो तो video को लाइक कीजिए। तो thank you for watching this video.